नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Lo Samajh Lo में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पर्यावरण अध्ययन environmental studies के बारे में, जो कि आप बीए कर रहे हो, बीएससी कर रहे हो, बीकॉम कर रहे हो, फर्स्ट ईयर में हो, सेकंड ईयर में हो, थर्ड ईयर में हो, किसी भी ईयर में हो, क्योंकि because जो हमारा environmental studies वाला जो हमारा पेपर होता है ना, ये पास करना कंपलसरी होता है। तो आप किसी भी ईयर में हो, फर्स्ट ईयर में हो, थर्ड ईयर में हो, सेकंड ईयर में हो, बीए कर रहे हो, बीएससी कर रहे हो, तो ये पास करना अनिवार्य होता है। जैसा कि मैं पिछली वीडियो में भी बता चुका हूँ। तो इसके लिए मैं टोटल 500 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज चला रहा हूँ, जो कि बार-बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो मैंने उनका कलेक्शन बटोरा है और आपको टोटल मैं 500 क्वेश्चन दे रहा हूँ। अभी तक हमने टोटल 9 पार्ट अपलोड कर दिए हैं, ये हमारा पार्ट नंबर 10 है। यदि आप ये सारे क्वेश्चंस को अच्छे से देख लेते हैं और अच्छे से कंप्लीट कर लेते हैं तो मैं आपको भरोसा दिलाता हूं कि आप अच्छे नंबरों से इस पेपर में पास हो सकते हैं। तो आइए पार्ट नंबर 10 को कंप्लीट करते हैं। अभी तक हमने पार्ट 9 में पार्ट 9 तक के वीडियो अपलोड कर दिए हैं। I hope कि आपने उन सारे वीडियो को देख लिया होगा। उसमें मैंने टोटल 225 क्वेश्चन आपके कंप्लीट करवा दिए हैं। इसमें हम चलेंगे 226 से चलने वाले हैं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं टाइम ना गंवाते हुए। इस वीडियो का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो है 226 नंबर। जो क्वेश्चन है, विश्व वन्य जीव कोष का मुख्यालय कहाँ पर है? ऑप्शन ए नंबर है, आ नंबर है ग्लैंड स्विट्जरलैंड में, ऑप्शन बी है पेरिस जो कि फ्रांस की राजधानी भी है पेरिस, ऑप्शन नंबर सा है न्यूयॉर्क जो यूएसए की एक बहुत ही फेमस सिटी है दिल्ली, या फिर जो भारत की राजधानी है दिल्ली। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है। तो इसका ऑप्शन आ नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा। जो हमारा विश्व वन्य जीव कोष का मुख्यालय है वो हमारा है ग्लैंड स्विट्जरलैंड में। तो आप लोग इसे अच्छे से याद कर लेंगे। अच्छा, एक क्वेश्चन यहाँ से जो बार बार पूछा जाता है और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि बिन विश्व जो वन्य जीव कोष दिवस है वो कब मनाया जाता है? विश्व वन्य जीव कोष दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों ये प्रत्येक वर्ष 3 मार्च को मनाया जाता है, इसको भी आपको याद रखना है। कई बार परीक्षाओं में ये भी पूछा जा चुका है कि विश्व वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है, तो ये 3 मार्च को प्रत्येक वर्ष में मनाया जाता है, तो याद रखेंगे आप लोग। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर हमारा है 227 है। तो इसमें आपको बताना है ईपीए, ठीक है, ईपीए एक पर्यावरण सुरक्षा एजेंसी है, ठीक है, ईपीए एक पर्यावरण सुरक्षा एजेंसी है, यह यहाँ सक्रिय भूमिका अदा कर रही है, ठीक है, समझना क्वेश्चन को। ईपीए एक पर्यावरण सुरक्षा एजेंसी है और यह यहाँ सक्रिय भूमिका अदा कर रही है। ऑप्शन नंबर ए है यूएसए, ऑप्शन नंबर बा यूके, ऑप्शन नंबर सा भारत, या फिर ऑप्शन नंबर दा जापान।
तो सबसे पहले आपको मैं बता देता हूँ ई पी ए आखिर ये क्या है। ई पी ए दोस्तों इसका फुल फॉर्म होता है, ई से होता है हमारा इन्वायरमेंटल, पी से होता है प्रोटेक्शन, ए से होता है हमारा एजेंसी। इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी इसका फुल फॉर्म है। अब आपको बताना है यह अपनी सक्रिय भूमिका कहाँ अदा कर रही है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर आ यूएसए में। ठीक है, इसका सही जवाब क्या है? ऑप्शन नंबर आ यूएसए में। Two hundred twenty eight, two hundred twenty eight, two hundred twenty eight कहता है कि लुप्त प्राय जाति का अर्थ क्या है। लुप्त प्राय जाति का अर्थ क्या है? तो ऑप्शन नंबर आ है आपका जाति, ऐसी जाति जो विलुप्त हो चुकी है, या फिर ऑप्शन नंबर बा जाति जो ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है उसको हम लुप्त प्राय जाति बोलते हैं, या फिर ऑप्शन नंबर सा है जाति जिस पर विलुप्त होने का खतरा मंडरा रहा हो, या फिर ऑप्शन नंबर दा है आपका लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त में से सभी। तो दोस्तों इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर सा है, जाति जिस पर विलुप्त होने का खतरा हो। ठीक है, जाति जिस पर विलुप्त होने का खतरा हो उसको हम बोलते हैं लुप्त प्राय जाति। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, इसमें ज़्यादा कुछ याद करना है नहीं। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सा ऑप्शन हमारा हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बोलता है 229, जैव विविधता का वृद्धि। ठीक है, जैव विविधता का वृद्धि समन्वय सर्वोच्च होता है, कहाँ पर होता है? वन पारितंत्र में, जल पारितंत्र में, घास पारितंत्र में, या फिर हमारा कृषि पारितंत्र में। तो दोस्तों इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर आ वन पारितंत्र में। आप लोग याद कर लेंगे अच्छे से, जैव विविधता का जो वृद्धि समन्वय हो सर्वोच्च होता है वो होता है वन पारितंत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा नंबर है 230। ये बोल रहा है कि जैव विविधता संबंधित है, किससे संबंधित है? ऑप्शन नंबर आ है विभिन्न जीवन स्वरूपों में अंतर, ऑप्शन नंबर बा है यहाँ पर आवास होना चाहिए, आवास में अंतर, ऑप्शन नंबर सा है जातियों के संख्या में अंतर, या फिर आपका ऑप्शन नंबर दा जातियों की प्रजातियों में अंतर। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन नंबर बा आवास में अंतर, इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आप लोग याद कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा है 231। क्वेश्चन नंबर हमारा है 231, झूम खेती प्रायः होती है। आपको बताना है झूम खेती प्रायः कहाँ पर पाई जाती है? पूर्वोत्तर राज्य में, दक्षिणी राज्यों में पाई जाती है, पूरे भारत में पाई जाती है, या फिर ये कहीं पर नहीं पाई जाती। तो इसका सही जवाब जो है ऑप्शन नंबर आ पूर्वोत्तर राज्य में ये पाई जाती है। ऑप्शन नंबर आ बिल्कुल सही जवाब है इसका। अच्छा, बात करें हम झूम खेती, ये झूम खेती होता क्या है? तो ये बहुत ही घटिया खेती है, बहुत ही घटिया खेती करने का तरीका है। इसमें करते क्या है कि जो हमारे वनस्पतियाँ होती हैं, जो हमारे पेड़ पौधे या वनस्पति वनस्पतियाँ होती हैं, इनको जला दिया जाता है और जलाने के बाद उसे साफ़ किया जाता है। साफ़ करने के बाद ये बहुत ही पुरानी खेती की पुरानी तौर तरीके से होती है। तो इसमें लकड़ी की हेल्प से उसको मिट्टी को जो है जोता जाता है, भुरभुरा बनाया जाता है, तब उसमें अनाज बोया जाता है और इस खेती में बहुत ही कम मात्रा में अनाज पैदा होता है। तो एक तरीके से हम बोल सकते हैं ये बहुत ही घटिया घटिया मतलब सिस्टम है खेती करने का। तो झूम खेती, हालांकि आप ये याद रखें कि ये पूर्वोत्तर राज्य में, ये पूर्वोत्तर राज्य में प्रायः होती है, बस इतना आप याद रखें बस। और झूम खेती के बारे में मैंने बता ही दिया है थोड़ी बहुत चीज़ें। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा है two hundred thirty two, two hundred thirty two है। विश्व का जैविकी रूप में सबसे समृद्ध क्षेत्र कौन सा है? बताना है आपको, विश्व का जैविकी रूप में सबसे समृद्ध क्षेत्र कौन सा है? ऑप्शन नंबर आ है इंडो मलायन क्षेत्र, ऑप्शन नंबर दा है रूस, ऑप्शन नंबर सा है पश्चिमी अफ्रीका, या फिर ऑप्शन नंबर दा दक्षिण अमेरिका। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा दक्षिण अमेरिका। ठीक है, आप लोग याद रखेंगे कि विश्व का जैविकी रूप से सबसे समृद्ध क्षेत्र जो है वो है हमारा दक्षिण अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा है three hundred thirty three, three hundred thirty three Rajaji राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर स्थित है? अच्छा देखो, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जिससे हर बार परीक्षाओं में प्रश्न पूछे ही जाते हैं। तो जैसे नेशनल पार्क हो गए हमारे, कुछ राष्ट्रीय दिवस हो गए हमारे। यदि आप राष्ट्रीय दिवस सारे कंप्लीट कर लेते हैं और जो हमारे नेशनल पार्क है, राष्ट्रीय उद्यान, और इनको आप अच्छे से कंप्लीट कर लेते हैं, तो जो वन्य जीव अभ्यारण्य है, राष्ट्रीय उद्यान हो गया हमारा, और जो हमारे महत्वपूर्ण दिवस हो गए, अंतर्राष्ट्रीय दिवस हो गए, राष्ट्रीय दिवस हो गए, तो इनको यदि आप कंप्लीट कर लेते हैं तो इनसे क्वेश्चन हर बार कम से कम चार से पाँच क्वेश्चन बनते हैं, तो आपका चार से पाँच नंबर कंप्लीट हो जाएगा। तो देखो हमारे पास जो क्वेश्चन है, राजाजी राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर स्थित है? राजाजी राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन नंबर आ है उड़ीसा, ऑप्शन नंबर बा है तमिलनाडु, ऑप्शन नंबर सा है उत्तराखंड, या फिर ऑप्शन नंबर दा है मध्य प्रदेश। तो दोस्तों इसका जो सही जवाब है ऑप्शन नंबर सा उत्तराखंड। राजाजी जो राष्ट्रीय पार्क है ये हमारा उत्तराखंड में है। ठीक है, आप ये से याद कर लेंगे कि उत्तराखंड में हमारा राजाजी राष्ट्रीय पार्क स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा है two hundred thirty four. Question number हमारा है टू हंड्रेड थर्टी फोर। बोल रहा है कि एशियन हाथी अब विलुप्त प्राय है। ठीक है, एशियन हाथी अब विलुप्त प्राय है क्योंकि वह मार डाला जाता है। बताइए, एशियन हाथी अब विलुप्त प्राय है क्योंकि वह मार डाला जाता है। ऑप्शन नंबर ए है चमड़े के लिए मारा जाता है उसको, गज दंत के लिए मारा जाता है, ऑप्शन नंबर सा है कस्तूरी के लिए मारा जाता है, या फिर ऑप्शन नंबर दा लोम चर्म के लिए मारा जाता है। सही ऑप्शन है इसका ऑप्शन नंबर अब्बा, ठीक है, जो हाथी का दांत होता है उसके लिए हाथियों को मार दिया जाता है, जिससे वो हाथी के दांतों को मोटी रकम में बेच सके, इसलिए हाथियों को मार दिया जाता है। अब जब हाथी को लगातार मारा जाएगा तो जो हमारी एशियन हाथी हैं अब विलुप्त प्राय होने वाली हैं, विलुप्त होने वाले, उनकी प्रजाति ही विलुप्त होने वाली है, क्योंकि उनको लगातार मारा जा रहा है उनके दांतों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा है 235। भारत में बाघ परियोजना का प्रारंभ हुआ। भारत में बाघ परियोजना का प्रारंभ हुआ था 1970 में, 1971 में, 1972 में या फिर 1973 में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द 1973 में। आप लोग याद कर लेंगे, भारत में जो बाघ परियोजना का प्रारंभ हुआ था वो 1973 में हुआ था। कब हुआ था? 1973 में। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर है मैब का मतलब क्या है? एम ए बी ये संक्षिप्त रूप है और इसका मतलब क्या है? ऑप्शन नंबर आ है मानव एंटीबायोटिक एवं जीवाणु, ऑप्शन नंबर बा है मानव एवं जैविक समुदाय, ऑप्शन नंबर सा है मेयर एंडरसन एवं बीसबे, ऑप्शन नंबर दा है मानव एवं जीवमंडल। ठीक है, मानव एवं जीवमंडल। तो देखिए इसका पहले मतलब समझ लीजिए। देखो एम का मतलब हमारा क्या है? मैन, ए का मतलब क्या है हमारा? एंड, और बी का मतलब हमारा क्या है? बायोस्फीयर। ठीक है, मानव एंड बायोस्फीयर इसका पूर्ण रूप है और संक्षिप्त रूप में इसे हम एम ए बी भी बोलते हैं। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर द मानव एवं जीवमंडल, man and biosphere. Option number the इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। 237, चिड़ियाघर में संरक्षण है, चिड़ियाघर में संरक्षण है। इंसिटू क्या बोलते हैं? चिड़ियाघर में जो संरक्षण है इसको हम क्या बोलते हैं? इंसिटू बोलते हैं, इन वीवो बोलते हैं, इन विट्रो बोलते हैं या फिर एक्स सिटू बोलते हैं। सही जवाब इसका है ऑप्शन नंबर आ, इसको हम बोलते हैं इन सिटू। क्या बोलते हैं? इन सिटू। ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। यदि आपको थोड़ा सा भी लगता है कि इस वीडियो से हमारी मदद हो रही है, जो मैं सीरीज चला रहा हूँ 500 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, यदि आपको ये पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करें, जिससे हम मैं 11 नंबर वाला पार्ट डालूँ तो तुरंत उसका आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, क्योंकि पेपर को बहुत ही कम दिन बचे हुए हैं, पेपर को बहुत ही कम दिन बचे हुए हैं। ठीक है, तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं, अपना कोई भी सुझाव हो तो कमेंट भी कर सकते हैं। ठीक है, यदि आप चाहते हैं कि इन जो क्वेश्चंस हैं इनको मैं और एक्सप्लेन करता चलूँ, वैसे तो मैं बहुत सारी चीज़ें बता भी देता हूँ, यदि आप चाहते हैं कि इनके बारे में और डिटेल में चलूँ या फिर और फास्ट चलूँ तो अपनी राय कमेंट में ज़रूर बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, क्वेश्चन नंबर है 238। क्वेश्चन नंबर है 238, कसकुटा, ठीक है, जिसको हम अमरबेल भी बोलते हैं, आपने कई बार नाम सुना होगा अमरबेल। ठीक है, इसको हम कसकुटा भी बोलते हैं। यह जड़ परजीवी है, तना परजीवी है या फिर तना व जड़ परजीवी दोनों है।
या फिर द ऑप्शन इनमें से कोई भी नहीं है। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन नंबर बा, यह तना परजीवी है। कौन सा है? यह तना परजीवी है। क्वेश्चन नंबर हमारा है 239, जब द्विलिंगी पुष्प कभी नहीं खुलते तो वे क्या कहलाते हैं? आपको बताना है जब द्विलिंगी पुष्प कभी नहीं खुलते हैं तो वे क्या कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर आ है डाइकोमैगी, डाइकोगैमी, ऑप्शन नंबर बा है हरकोगैमी, या फिर आप बोलते हैं इनको क्लिस्टोगैमी, या फिर होमोगैमी, क्या बोलते हैं इनको हम? तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन नंबर सा, इसको हम बोलते हैं क्लिस्टोगैमी। आप लोग याद कर लेंगे अच्छे से, जब द्विलिंगी पुष्प कभी भी नहीं खुलते हैं तो उनको हम बोलते हैं क्लिस्टोगैमी। क्या बोलते हैं? क्लिस्टोगैमी। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर हमारा है 240। 240 कहता है श्वसन मूल पाई जाती है। क्या बोल रहा है? श्वसन मूल पाई जाती है। ऑप्शन नंबर आ है एस्पेरेगस में, ऑप्शन नंबर बा है राइजोफोरा में, ऑप्शन नंबर सा है ट्रापा में, या फिर ऑप्शन नंबर दा है आगेओ में। किस में पाई जाती है? तो यह पाई जाती है राइजोफोरा में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 241, हेप-, हेप्लायड में होता है, ठीक है, हेप्लायड में होता है। सोमैटिक गुणसूत्र संख्या होती है, छोटे गुणसूत्र होते हैं, बहुत लंबे गुणसूत्र होते हैं, या फिर आनुवांशिक गुणसूत्र की संख्या होती है। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर द आनुवांशिक गुणसूत्र की संख्या, ठीक है। हेप्लायड में क्या होता है? आनुवांशिक गुणसूत्र की संख्या होती है। आप लोग याद कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है आई I S R स्थित है, कहाँ पर स्थित है? लखनऊ में, कोलकाता में, वाराणसी में, या फिर बेंगलोर में, ठीक है। तो इसका जो सही जवाब है यह स्थित है लखनऊ में, ठीक है। उत्तर प्रदेश की राजधानी यह लखनऊ में स्थित है आई I S R. अच्छा, आई I S R जो है ये है संक्षिप्त रूप। क्या है ये? संक्षिप्त रूप। तो इसका पूर्ण रूप क्या है भैया? इसका पूर्ण रूप है आई का मतलब होता है हमारा इंडियन, और दूसरे आई का मतलब है इंस्टीट्यूट ऑफ, इसका मतलब है शुगर रिसर्च, ठीक है, sugar cane research, I I S R, Indian Institute of sugar cane research. आप इसे याद कर लेंगे। ये एक तरीके का ऑडिटोरियम, क्या है ये? ऑडिटोरियम, ऑडिटोरियम जहाँ पर बहुत सारे दर्शक आते हैं और वहाँ पर कोई ना कोई फंक्शन संचालित किया जाता है। तो आप इसे याद कर लेंगे। आई I S R जो ऑडिटोरियम है यह लखनऊ में स्थित है। खच्चर क्रॉस है किसका? मतलब आपको यहाँ पर समझना क्वेश्चन को। खच्चर क्रॉस है मतलब किसके किसके संयोग से जो हमारा खच्चर है वो पैदा होता है। ऑप्शन नंबर आ है घोड़ा तथा गधी के संयोग से खच्चर पैदा होता है। आपको ऐसे समझना है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा ऑप्शन आपके पास गधा और घोड़ी, तीसरा ऑप्शन है घोड़ा तथा मादा जेब्रा, या फिर द ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो सही जवाब है ऑप्शन नंबर द, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर हमारा है 244। 244 बोलता है इनमें से कौन कीट नहीं है, इनमें से कौन सा कीट नहीं है। ऑप्शन नंबर आ है घरेलू मक्खी, मच्छर, बिच्छू, कॉकरोच। तो आपको बताना है कौन सा जो है कीट नहीं है। ठीक है, कीड़े फतिंगे जो होते हैं बताना है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सात बिच्छू। बिच्छू हमारा जो है कीट पतंगों की श्रेणी है उसमें नहीं आता है। आपको ये याद कर लेना है कि बिच्छू हमारा जो है ये कीट पतंगों की श्रेणी में आता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा है 245। अमीबा होता है, अमीबा होता है, आपको बताना है अमीबा होता है एक लिंगी प्राणी होता है, द्विलिंगी प्राणी होता है, एक कोशिकीय प्राणी होता है या फिर द्विकोशिकीय प्राणी होता है। जो देखो अमीबा होता है ये होता है हमारा एक कोशिकीय प्राणी होता है। कैसा होता है? एक कोशिकीय प्राणी होता है। तो Environmental studies में ये बायो का क्वेश्चन है, पूछा जाता है क्योंकि बायोलॉजी भी जुड़ी हुई कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं हमारे Environmental studies से जुड़ी हुई है, क्योंकि हमारे आसपास बहुत ही जैविक घटनाएँ होती हैं, बायोलॉजिकल घटनाएँ होती रहती हैं। तो इसका सा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, अमीबा हमारा एक कोशिकीय प्राणी है। क्वेश्चन नंबर हमारा आता है 246, गाय का गर्भकाल होता है। देखो जैसे यहाँ पर क्वेश्चन आपको मिला कि गाय का गर्भकाल होता है, तो जितने भी जीव हैं उनके सारे जितने भी जीव हैं उनके सब के सब के गर्भकाल कितने दिन का होता है उसे आप याद कर लें। काफ़ी चांसेस होते हैं, मोस्टली ये क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है। मान लीजिए हम आपको गाय का गर्भकाल हो, क्या होता है उसका क्वेश्चन करवा रहे हैं, तो आप सारे के सारे याद कर लें। हालांकि मैं डिटेल वीडियो भी आपको दूंगा, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, यदि आपकी राय रहेगी कमेंट में आप बताना कि आपको डिटेल किसी टॉपिक के ऊपर, पर्टिकुलर किसी टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए तो मैं उसे भी ज़रूर बना के दूंगा। तो हालांकि यहाँ पर आया है गाय का गर्भकाल कितना होता है, 150 दिन होता है, 305 दिन होता है, 282 दिन होता है, या फिर दा इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन नंबर सा 282 दिन होता है। कितना होता है? 282 दिन। ऑप्शन नंबर सा बिल्कुल सही जवाब है, आप लोग याद कर लेंगे 282 दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा है 247। 247 बोलता है कीटों में प्रायः होते हैं, कीटों में प्रायः होते हैं 6 जोड़ी पैर होते हैं, 3 जोड़ी पैर होते हैं, 4 जोड़ी पैर होते हैं, या फिर 4, देखो ऑप्शन नंबर सा है 4 पैर होते हैं या फिर 4 जोड़ी पैर होते हैं। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन नंबर दा 4 जोड़ी पैर होते हैं। ठीक है, 4 जोड़ी पैर होते हैं। कीटों में प्रायः कितने पैर होते हैं? 4 जोड़ी पैर होते हैं। इसे आप लोग याद कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर हमारा है यहाँ पर 948 आ गया, लेकिन यहाँ पर होना चाहिए 248 होना चाहिए, ठीक है, 248 होना चाहिए। इसकी डिटेल pdf भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इस pdf को डाउनलोड कर सकते हैं। तो मेरा फुल सपोर्ट रहेगा, आप लोग भी थोड़ा सा सपोर्ट करें। वह क्षेत्र जो पूर्णतः वन्य जीवों के उत्थान के लिए आरक्षित है, वह क्षेत्र जो पूर्णतः वन्य जीवों के स्थान के लिए आरक्षित है उसे कहते हैं राष्ट्रीय उद्यान, मनोरंजक उद्यान, चिड़ियाघर या फिर अजायब घर, क्या बोलते हैं उसको? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर आ, राष्ट्रीय उद्यान। वह क्षेत्र जो वन्य जीवों के लिए, वन्य जीवों के उत्थान के लिए आरक्षित है उससे हम बोलते हैं राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। तो आपको डेफिनेशन भी क्लियर हो गया होगा राष्ट्रीय उद्यान का, आ नंबर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, दुधवा पार्क कहाँ पर स्थित है? दुधवा पार्क कहाँ पर स्थित है? जैसे अभी हमने बताया था राजाजी नेशनल पार्क, अभी आपको बताया था, इसी वीडियो में हमने कराया है राजाजी नेशनल पार्क। तो कमेंट बॉक्स में बताना कि आपको याद है कि नहीं है, मैंने क्या बताया था आपको, राजाजी नेशनल पार्क कहाँ पर है, अभी मैंने आपको पढ़ाया। अब आपको बताना है दुधवा पार्क कहाँ पर स्थित है, उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश में, आंध्र प्रदेश में या फिर केरल में। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन नंबर आ, उत्तर प्रदेश में है, ठीक है, उत्तर प्रदेश में दुधवा पार्क स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा लास्ट क्वेश्चन है, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। बाकी वीडियो आपको जल्द से जल्द मिल जाएंगी, थोड़ा सा सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हमारा है 250, जंगलों में जानवरों का शिकार किसके अंतर्गत पूर्णतः वर्जित है? जंगलों में जानवरों का शिकार किसके द्वारा, किसके अंतर्गत पूर्णतः वर्जित है? ऑप्शन नंबर आ है पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, चिपको आंदोलन या फिर गैंगस्टर अधिनियम। तो थोड़ा सा माइंड लगाएं, कॉमन सेंस लगाएं, इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर बा वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, ठीक है। जा-, जंगलों में जो जानवरों का शिकार करके मार दिया जाता है उनको, कि इन जो हमारा वन्य जीव संरक्षण अधिनियम है इसके अंतर्गत यही कहा गया है कि जो जंगली जानवर है उन्हें शिकार के द्वारा मारा ना जाए, इसके अंतर्गत वर्जित किया गया है इसे। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ये तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।